दोस्तों नमस्कार, जैसे कि आपको टॉपिक से ही मालूम पड़ गया होगा कि होटल मैनेजमेंट के बाद हम क्या करें। कहने का मतलब है कि होटल मैनेजमेंट करने के बाद या करने से पहले हमारे मन में हमेशा ये ख्याल आता है कि अगर हम इसे पूरा कर लें तो हमारे पास नौकरी के क्या-क्या अवसर होंगे, जिससे कि हम अपना career आगे बढ़ा सकें और धन कमा सकें। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो जो सबसे पहला ऑप्शन है वो होता है होटल्स का और रेस्टोरेंट्स का। ये बेसिकली ट्रेडिशनल हमारे जो तरीके हैं जो कि हमें होटल मैनेजमेंट करने के बाद नौकरी के अवसर प्रदान करते हैं। इसके अलावा कई सारे और भी ऑप्शन हैं जिन्हें हम एक एक करके बताएंगे। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है आपका खुद का रेस्टोरेंट। जी हाँ, आप अपना खुद का भी रेस्टोरेंट खोल सकते हैं। चाहे तो आप छोटा कोई रेस्टोरेंट खोल लीजिए पार्टनरशिप के साथ या किसी और तरीके से, तो आप चाहें तो अपना खुद का भी रेस्टोरेंट खोल सकते हैं। उसके बाद जो हमारा अगला ऑप्शन है एज ए career, आप चाहें तो किसी होटल मैनेजमेंट कॉलेज में जाके एज ए लेक्चरर पढ़ा सकते हैं। आपने जो भी कुछ सीखा है आप सेम वही जाके आगे बच्चों को पढ़ा सकते हैं। और ये भी एक एजुकेशन का बहुत अच्छा फील्ड है, यहाँ पे भी आप आगे जाके काफ़ी सारी ग्रोथ कर सकते हैं। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ऑनलाइन सोशल मीडिया। मतलब कि आप अपने खुद के वीडियोस बना सकते हैं, खुद की वेबसाइट खोल सकते हैं, खुद का चैनल बना सकते हैं और अपने आप को धीरे धीरे करके ग्रो कर सकते हैं as a social media celebrity chef. और इसमें भी आप देखेंगे जो करंट सिचुएशन है, आप काफ़ी अच्छा पैसा लोग अर्जित कर रहे हैं और कमा रहे हैं। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है वो होता है हमारा airlines कैटरिंग का, क्योंकि जो आपके airlines में खाना जाता है उसके लिए स्पेशल कैटरिंग कंपनीज होती हैं जो कि उनको फूड सप्लाई करती हैं, ना कि होटल और रेस्टोरेंट। यहाँ पे भी आप जाके अपने लिए जॉब ढूंढ सकते हैं, जॉब सर्च कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है hospital catering का। जी हाँ, जैसे कि होटल्स कैटरिंग होती है, रेस्टोरेंट कैटरिंग्स होती है, सेम इसी तरीके से हॉस्पिटल कैटरिंग्स भी होती है। ये भी एक बहुत ही बड़ा ही बड़ा फील्ड है। अब जैसे जैसे हमारे देश की जनसंख्या बढ़ रही है, मरीजों की संख्या बढ़ रही है, तो हर कोई चाहेगा कि अपने मरीजों को एक स्वस्थ भोजन कराएं। तो इसके लिए हॉस्पिटल्स खुद के अपने किचन्स होते हैं हॉस्पिटल्स में, और वो वहाँ पे मरीजों के लिए अपना खाना तैयार करते हैं। तो ये भी एक ग्रोइंग इंडस्ट्री है, तो यहाँ पे भी आप जाके अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है हमारा कॉर्पोरेट कैटरिंग कंपनीज। जी हाँ, कॉर्पोरेट कैटरिंग कंपनीज जैसे कि कंपास, सोडेस्को, बहुत सारी कंपनियाँ कंपनीज हैं जो कि अपना बेस किचन चलाती हैं, अलग अलग साइट्स पे कॉन्ट्रैक्ट्स लेती हैं। तो आप वहाँ पे भी जाके अपना आ, अपनी नौकरी ढूंढ सकते हैं, वहाँ पे भी आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो लास्ट ऑप्शन है वो है हमारा क्रूज़ लाइनर्स का। मींस बेसिकली ये अब्रॉड की जॉब है, बाहर की जॉब है, इसमें आपको अच्छा खासा पैसा मिलता है। इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है जो कि आप जाके देख सकते हैं और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो के द्वारा अगर आपने अब तक देख लिया है तो आपके मन में काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि सिर्फ आप होटल या रेस्टोरेंट में नहीं, और भी कहीं कहीं जाके बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास, नौकरी ढूंढ सकते हैं। अब मैं बात करूंगा कि अगर आपके दिल में कोई भी आपके विचार आ रहा होगा कि आप क्या करें ना करें, तो ये एक बहुत ही अच्छा फील्ड है। अगर आप मेहनत करते हैं तो आप इस फील्ड में बहुत आगे जा सकते हैं। फिर भी आपके अगर मन में कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं हो हो सके तो मैं पूरी कोशिश करूंगा उन कमेंट्स के आंसर देने की और आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की करने की। तो आप, मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें और उनके मन में जो भी शंका है कि होटल मैनेजमेंट करें ना करें, वो इस दुविधा से आगे निकल पाएँ। तो दोस्तों, धन्यवाद।